उरी हमले के बाद से ही पाकिस्तानी कलाकारों का विरोध लगातार जारी है। इसी सिलसिले में अब फिल्म निर्माता टीपी अग्रवाल ने अपनी फिल्म से पाकिस्तानी गायक राहत फतेह अली खान का गाना हटाने का फैसला लिया है। बताया जा रहा है कि आने वाली फिल्म लाले की शादी में लड्डू दीवाना में राहत फतेह अली खान ने एक रोमांटिक गाना गाया था, लेकिन पाकिस्तानी कलाकारों को भारत से भेजने की मांग की वजह से ये गाना अब फिल्म से हटा दिया गया है। दूसरी तरफ पाकिस्तानी सिंगर Atif Aslam का गुड़गांव में होने वाला कॉन्सर्ट भी रद्द कर दिया गया है। Atif Aslam का कॉन्सर्ट 15 अक्टूबर को होने वाला था। कॉन्सेप्ट एंटरटेनमेंट के अधिकारियों ने बताया है कि इस कार्यक्रम को भारत-पाकिस्तान के बीच बढ़े तनाव को देखते हुए अनिश्चित काल के लिए टाल दिया गया है। गुड़गांव जिला प्रशासन ने कॉन्सर्ट के आयोजकों को सुझाव दिया था कि वो सैन्य बलों और सीमा पर तैनात जवानों की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए कार्यक्रम टाल दे। वहीं पाक सिंगर शफाक अमानत अली के शो पर भी संकट के बादल मंडरा रहे हैं। विश्व हिंदू परिषद ने बंगलुरु पुलिस को पत्र लिखकर 30 सितंबर को होने वाले पाकिस्तानी सिंगर के शो को रद्द करने की मांग की है। आपको बता दें कि इससे पहले करण जौहर की फिल्म में अहम किरदार निभाने वाले पाकिस्तानी अभिनेता फवाद खान भी भारत में बढ़ते विरोध की वजह से पाकिस्तान जा चुके हैं। हालांकि बाद में खबर आई थी कि उनकी पत्नी प्रेग्नेंट है और इसीलिए वे पाकिस्तान गए हैं। तो पाकिस्तानी कलाकारों का विरोध थमने का नाम नहीं ले रहा है। पहले एमएनएस ने पाकिस्तानी कलाकारों को स्वदेश वापस लौटने का अल्टीमेटम दिया था और अब जगह-जगह अन्य संगठन भी पाकिस्तानी कलाकारों का विरोध कर रहे हैं। देखते रहिए DB Live.